अगर आपको एक बार residency न्यूजीलैंड की मिल गई तो फिर तो बहुत ही मौज ही है। video का अगर थंबनेल या टाइटल देख करके video को देखने आए हैं तो बहुत बढ़िया बात है, video में बने रहना। आज हम यही बात करेंगे कि न्यूजीलैंड की residency एक जेन्युइन तरीके से और एक फास्टेस्ट तरीके से आप कैसे गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर गाइज आपने ग्रीन लिस्ट के बारे में सुना है, न्यूजीलैंड ने एक ग्रीन लिस्ट निकाली हुई है। ग्रीन लिस्ट के अंदर आ, वो रोल्स निकाले हुए हैं। पहले एक बार थोड़ा सा मैं ब्रीफ में आपको आइडिया दे देती हूँ ग्रीन लिस्ट होती क्या है। ग्रीन लिस्ट क्या होती है, हर एक कंट्री के अंदर कुछ स्किल की शॉर्टेज चल रही होती है, कुछ जॉब जो होती हैं वो हाई डिमांड पे होती हैं, कुछ स्किल सेट हाई डिमांड पे होता है, पर उस कंट्री के जो लोग हैं ना उस ऑक्यूपेशन के रिलेटेड क्वालिफिकेशन नहीं कर रहे होते, जिसकी वजह से वो क्या करती है, फिर वो कंट्री अपनी इमिग्रेशन वेबसाइट पर डाल देती है और उससे वो फॉरेन एक्सपैट्स जो है मंगवाना शुरू कर देती है, मतलब ओवरसीज से लोगों को मंगवाते हैं, ठीक है। तो अगर आप जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं, अगर आपके फील्ड का जो रोल है ग्रीन लिस्ट के अंदर मौजूद है तो ये एक बहुत ही बढ़िया बात है। इसका मतलब है कि वो एक स्किल शॉर्टेज कैटेगरी में चल रहा है। यहाँ की जो गवर्नमेंट है, न्यूजीलैंड की जो गवर्नमेंट है, अपना ओवरसीज कैंडिडेट उन रोल्स पे मंगवाने में कभी भी हिचकिचाएगी नहीं, ठीक है। तो अगर आप एलिजिबल होंगे, अगर आप ऐसी जॉब्स पे अप्लाई करेंगे तो आपकी आराम से जॉब जो है वो लग जाएगी। तो एक बार आ, समझ लो ग्रीन लिस्ट के अंदर यहाँ पर एक टीयर वन है और एक टीयर टू है। टीयर वन के अंदर क्या है, टीयर वन के अंदर कुछ रोल्स उन्होंने रखे हुए हैं और टीयर टू के अंदर कुछ रोल्स रखे हैं। जो टीयर वन के रोल्स हैं उनमें स्ट्रेट टू residency आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर जो टीयर टू के रोल्स हैं उसके अंदर आपको दो साल के करीब जो है न्यूजीलैंड में पहले काम करना पड़ेगा और उसके बाद आप एलिजिबल होंगे residency अप्लाई करने में। और अगर आपको एक बार residency न्यूजीलैंड की मिल गई तो फिर तो बहुत ही मौज ही है। आप मेरी और वीडियोस भी जा कर के देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने सारे बेनिफिट्स बताए हैं कि क्या क्या सुविधाएं आपको मिलेंगी न्यूजीलैंड की पीआर लेने के बाद। न्यूजीलैंड गाइस बहुत ही ब्यूटीफुल कंट्री है। यहाँ पर लाइफ मतलब इतनी बढ़िया तरीके से बिता सकते हैं, मतलब क्लोज टू नेचर है, कोई पोल्यूशन नहीं है, करप्शन नहीं है, तो कोई मतलब झंझट नहीं है, आराम से बिंदास होकर के आप अपनी ज़िंदगी बिता सकते हैं अगर एक बार न्यूजीलैंड आकर के सेट हो गए। तो अब बढ़ते हैं वापस अपने मुद्दे पर ग्रीन लिस्ट रोल्स के बारे में। तो अगर आप कोई ऐसे बंदे हैं जो कि जॉब के बेसिस पर आना चाहते हैं या फिर अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप स्टूडेंट वीजा के ऊपर अगर आप आना चाह रहे हैं, आप दोनों के लिए ये जो चीज़ है बहुत ही इंपॉर्टेंट है ग्रीन लिस्ट, क्योंकि अगर तो आप स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट वीजा पे आ रहे हैं तो आपको ऐसे कोर्सेज करने चाहिए जो कि ग्रीन लिस्ट के अंदर अवेलेबल हैं। अब आपने ऐसा नहीं है कि न्यूजीलैंड आने का सोचा है, न्यूजीलैंड सेटल होने का सोचा है और आप कहते हैं कि ठीक है मैंने बहुत जॉब के लिए ट्राई कर लिया, मेरी जॉब तो कहीं लगी नहीं, चलो अब मैं ना स्टूडेंट वीज़ा लेकर के आ जाता हूँ। नहीं, आपने पहले अपना होमवर्क करना है, अपनी ड्यू डिलीजेंस करनी है, आपने चेक करना है कि आप जो कोर्स पिक कर रहे हैं क्या वो कोर्स के रिलेटेड आपका जो जॉब रोल है वो ग्रीन लिस्ट के अंदर अवेलेबल है या नहीं है।
क्योंकि फ़ायदा क्या है इससे, अगर आप कोई भी मान लो ऐसा कोर्स करते हैं तो सबसे पहले आपका स्टूडेंट वीज़ा बहुत जल्दी आएगा। आजकल जो स्टूडेंट वीज़ा आने में काफ़ी टाइम लग रहा है, बहुत सारी रिजेक्शंस भी आ रही हैं। रिसेंटली मेरे फ्रेंड ने अप्लाई किया हुआ है और उनको अप्लाई किए अभी डेढ़ महीना होने वाला, कोई भी उनकी एप्लीकेशन के ऊपर रिस्पॉन्स नहीं आया। तो मैं उसका भी आपको टाइमली अपडेट देती रहूँगी कि क्या बना उसकी एप्लीकेशन का। तो स्टूडेंट वीज़ा जो है जल्दी नहीं आ रहे, तो एक ऐसा कोर्स पिक करो जिसके अंदर आपका स्टूडेंट वीज़ा जल्दी आ जाए, जो कि ग्रीन लिस्ट के अंदर अवेलेबल हो, और उसके बाद आपको ओपन वर्क वीज़ा भी लंबे समय का मिल जाए, ठीक है, और इसके बाद आपकी residency भी आसानी से हो जाए। तो ये सारा किससे लिंक है? ग्रीन लिस्ट के साथ लिंक है, आपका कोर्स भी आपका जॉब भी। तो आपने समझदारी से ऐसा कोर्स पिक करना है जिससे आपको कल को आसानी रहे। अब मैं आपको बता देती हूँ कि कौन-कौन से जो जॉब रोल्स हैं या कौन-कौन से कोर्सेज जो हैं ग्रीन लिस्ट के अंदर अवेलेबल हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ बड़ी जॉब्स ही अवेलेबल हैं ग्रीन लिस्ट के अंदर, ग्रीन लिस्ट के अंदर छोटे रोल्स भी मौजूद हैं। जैसे कि अगर आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से आते हैं तो एग्रीकल्चर के रिलेटेड भी आपको मिलेंगे। मैं आपको लिंक दूंगी, आप लिंक को चेकआउट कर सकते हैं, उसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके के रोल्स पड़े हुए हैं। डेयरी फार्मिंग के रिलेटेड भी उसमें रोल्स पड़े हुए हैं। अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं, प्लम्बर हैं, गाड़ियों को ठीक करते हैं, वो जो जमीन के अंदर तारें डालते हैं इंटरनेट की, बहुत वैरायटी ऑफ रोल्स पड़े हुए हैं जो कि ग्रीन लिस्ट के अंदर है। वहां पर शॉर्टेज चल रही है, जो लोकल लोग हैं उस पर काम नहीं अभी करना चाह रहे, जिसकी वजह से ये फॉरेन से एक्सपैट्स मंगवा रहे हैं। वेल्डर है, बार्बर है, ट्रक ड्राइवर है, ये बहुत सारे रोल्स ग्रीन लिस्ट के अंदर हैं। तो अभी बैक टू द टॉपिक आते हैं कि अगर आप स्टूडेंट पे आ रहे हैं, वीजा पे आ रहे हैं, तो आपको कौन-कौन से कोर्सेज जो है वो पिक करने हैं। सबसे पहले मान लो आप engineering में आ रहे हैं तो आप मान लो केमिकल इंजीनियर हो सकते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर हो सकते हैं। तो इन सारे ये जो है ग्रीन लिस्ट के अंदर मौजूद है। आसानी से कोई भी कोर्स पिक करिए, अपना उसका स्कोर वगैरह चेक करिए, आपको आइल्स कितना चाहिए रहेगा और क्या आपने डिप्लोमा लेकर के आना, डिग्री लेकर के आनी, उसके बाद आप अपना कोर्स डिसाइड कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट मैं आपको बता दूं अपना आईसीटी, मल्टीमीडिया, टेलीकम्युनिकेशन, इसके अंदर मान लो अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर हैं, बिजनेस एनालिस्ट हैं, सिस्टम एनालिस्ट हैं, डेटा एनालिस्ट हैं, या फिर आप ये अपना मल्टीमीडिया, कोई सोशल मीडिया के रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं तो वो भी ग्रीन लिस्ट के अंदर है, उसके रिलेटेड भी आप कोई भी कोर्स जो पिक कर सकते हैं। उसके बाद कंस्ट्रक्शन में है, कंस्ट्रक्शन के अंदर कोई प्रोजेक्ट मैनेजर है या फिर कंस्ट्रक्शन इंजीनियर है, तो ये कोर्स आप पिक कर सकते हैं। इसके बाद आपकी आसानी से residency जो है वो लग सकती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपना, आप healthcare फील्ड से आते हैं, healthcare के अंदर आप कोई नर्स है, नर्स का तो मतलब इतना स्कोप है ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के अंदर, नर्सें तो यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर से भी ज़्यादा पैसे कमाती हैं, ओवर टाइम करती हैं, डबल शिफ्ट्स लगाती हैं, मतलब बहुत बढ़िया उनका पैकेज बन जाता है, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का। कनाडा का मुझे नहीं पता, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में तो मतलब इन लोगों की चांदी है अगर ये नर्स लोग आ जाएं।
फार्मासिस्ट आ जाए, उनका भी बहुत बढ़िया स्कोप है। उसके बाद अपना डॉक्टर्स हो गए, फिर ये जो अपना एंजियोग्राफी करते हैं या फिर ये जो अल्ट्रासाउंड वाले जो टेक्नीशियंस होते हैं, ये भी ग्रीन लिस्ट के अंदर अवेलेबल है। तो healthcare को छोड़ दो, अब आ जाओ दूसरी कैटेगरी के अंदर, ट्रेड के अंदर इलेक्ट्रीशियन हो गए, प्लम्बर हो गए, अगर ऐसा कोई कोर्स पिक करते हैं तो वो भी आपको कल के लिए, फ्यूचर के लिए आपको बहुत आसानी देगा आपकी residency लेने में। क्योंकि अगर आप किसी कंट्री में स्टडी करने आ रहे हैं तो आपका अल्टीमेट गोल क्या है, इस कंट्री के अंदर आकर के सेट होना, पीआर लेनी, residency लेनी, पीआर हो जाएगी, residency हो जाएगी, उसके बाद घर वर ले लोगे, फिर अपना परमानेंट यहीं के होके रह जाओगे। तो आसानी से आपने ग्रीन लिस्ट को चेक करके ही अपना जो है कोर्स जो है पिक। इसके अलावा मुझे और भी डीएम्स आए हैं, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि मैम जब से ये कनाडा की न्यूज़ आई है, कनाडा ने जो स्टूडेंट वीज़ा पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस लेकर के आए हैं फॉर नेक्स्ट टू ईयर्स, तो अब जो बच्चे कनाडा जाने वाले थे उन्होंने अब प्लान बनाया है कि हम न्यूजीलैंड को एक्सप्लोर करते हैं। तो अब वो मेरे से पूछ रहे हैं कि अब हमें थोड़ा सा बताइए कि यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ कैसे शॉर्ट लिस्ट करनी है, कैसे हम courses सेलेक्ट करें, कौन से courses से हमारी ईजी पीआर हो जाएगी। तो अब मैं एक पूरी सीरीज लेकर के आने वाली हूँ बच्चों के लिए, जो कि आपको हेल्प करेगी अपनी जर्नी में इजीली नेविगेट करने के लिए अगर आप स्टडी अब्रॉड करना चाह रहे हैं। गाइज मैंने एक और channel भी क्रिएट किया है जिसका नाम है व्हाट नेक्स्ट, आप उस channel को भी जा करके चेकआउट कर सकते हैं। उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी, उसके अंदर सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी related to study abroad, courses, universities, country कैसे सिलेक्ट करनी है, कॉस्ट ऑफ लिविंग क्या रहेगा। तो I hope आपको आज का video अच्छा लगा हो और मेरे को कमेंट सेक्शन में अपना टॉपिक बताओ जिस टॉपिक पे आप मेरे को चाहते हो मैं आपको इंफॉर्मेशन और नॉलेज आपके साथ शेयर करूं, और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करो और मेरी कोशिश रहेगी आपके सारे कमेंट्स का रिप्लाई करने की। और फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट video में। Till then take care and bye bye.